मुझे अतिति शिक्षकों की मांगों को लेकर सरकार सोचते हैं कहीं पर खून के दीपक जलाए जा रहे हैं और कहीं पर मुंडन कराकर पर उदैपुरा में आज मान्ये सिवरा सिंग चोहन को सर्थ बुद्धी देने के लिए यग्य का आयोजन किया गया अतिति शिक्षकों के द्वारा परिक्षा की टाइम परिक्षा करवा के लोग 向 लोगों के लोगों खटा देते हम लोगों को अब आप बताईए 35, 45 रुपे और 25 रुपे तीन बर्ग में बाट रखा है मद्विदेश सरकार ने हम अथिती सिक्चकों को आप बताईए कि हम 35 रुपे में 45 रुपे में हमारा घर का खर्च चल पाएगा हमारी मेहला बर्ग भी है और हमारे घर के बहुत नाराज होते हैं आप लूग तो हम कहते हैं उनसे अथिति शेक्चक हमारे साथ वेदबाब किया जाता है हम जहां की सालाओं में जाते हैं उस साला में हमसे वेदबाब किया जाता है जो पर्मनेंट टीचर होते हैं वो हमारी बात सुनते नहीं हैं हमें नोकर जैसे नोकर से बत्तर इस्तिती पर मद्रदेश सरकार ने मानी सिवरास्टिंग चोहां ने हमको रख दिया है वो हमसे बहुत भेदवाप करते हैं और हमको ना सई समय पर बेतनवान मिलता तीन-तीन मह किस बार क्यासा चलेगा आप सोचके बताईए अब क्या नाम है आपको किस बज़े से आपने जो यग्ग किया है क्या किस बज़े से आउत्यादी नाम भूजराय लोदी है मैं अतिस्तिक्चक संग्सट्ध्यक्ष हूं और यह जो आज गुदफपुरा बिलाक मैं आज जो हवन किया गया है हमारी मांगों को लेकर किया गया है सासन को हम सदबुद्धी के लिए सीम साब को सदबुद्धी के लिए यग किया गया है कि हमें निमित किया जाए हमको पर्मनेंट किया जाए इस उद्देश से हमने यग किया है मेरे नाम आरती सौनी है, मैं उत्करश्ट स्कूल से हूँ, उधैपरा सुप्राक से, और मैं अतिती सिख्षक में हूँ, और मैं ये कहना चाहती हूँ, कि हम महिला वर्क होके भी अपना टाइम निकाल के घरकरश्टी का काम छोड़के, बच्चों को भी साइट में रखके हम बीजेपी सरकार का बहिसकार करेंगे, और यदि उसके बाद भी नहीं मानती तो आगे और आंदूलर चाले करेंगे।